प्रदान मंत्री जी अभी यूरोप की यात्रा से लोटे हैं और उसी यूरोप में एक संस्तान है विश्व स्वास्त संगठन डबलू एचो जब प्रदान मंत्री जी यूरोप में घूम रहे थे क्योंकि दिल्ली में बड़ा पावर कट है गर्मी भी है उसी समय यूरोप की एक संस्ता वैश्विक संस्ता जिसका headquarter यूरोप पे है वो कह रही थी कि दुनिया में जूट बोलने में नंबर दो इस्तान है भारत का अलाकि उस संस्ता भारती जनता पार्टी कह सकती है कि हमने जूट बोलने में पाकिस्तान को रहा दिया क्योंकि पाकिस्तान हम से पीछे है जूट बोलने में पर हिंदुस्तान ने जो कोविड की डैट्स है उसको दुनिया में नंबर दो हिस्तान पर जूट बोला है ये डबलुएचो का आकड़ा है मेरा आपका किसी और का नहीं विश्वस्वास्त संगठन जिसकी प्रामानिकता पर विश्वस्नियता पर दुनिया का हर देश विश्वास करता है वो कहती है कोविड की मौतों के मामले में दुनिया में दूसरा सबसे जूटा डैटा भारत सरकार ने दिया है ये मेरा नहीं भारत सरकार के लिए उन्होंने इस शब्द का प्रयोग किया है उनका ये कहना ह कि 2020-2021 में भारत सरकार ने 4,81,000 कोविड डेट्स दिखाई जबकि वास्तव में 47,47,00,000 कोविड की डेट्स हुई मतलब जितनी भारत सरकार ने डेट्स दिखाई उससे 10 गुना जादा कोविड की डेट्स भारत में हुई हम से आगे जुट बोलने के मामले में सिरव एक ही देश है जिसने 11 गुना बताई हम थोड़ा सा चुक गए प्रथमिस्तान आने में और ये एक डेटा नहीं है वेस्विक दूसरा एक और डेटा आपको देता हूँ लेंसेट ने एक स्टेडी करी और लेंसेट जब स्टेडी करता है तो पूरे रिसर्च पैमानों का ध्यान रखा जाता है उस लेंसेट की स्टेडी में ये बताया गया 40,70,000 लोग कोविड के दौरान 20-21 में भारत में जिनका सुवरगवास हुआ तो 40,70,000 एक वेस्विक संगठन बता रहा है डबलू एचो 47,000 बता रहा है और बाकी जो प्रामानिक और संस्ता है क्योंकि हमने देखा है कि अभी 2021 में एक स्टेट की कोविड डेट्स का अनुमान एक नियूस पेपर ने किया ता उस पे छापा पड़ गया जो ही उसने अनुमान किया उसके उपर छापा पड़ा तो हम ये पूछना चाते हैं कि देड़ करोड लोगों की जान कोविड में दुनिया में गई उसमें से 47 लाग इंडिया में मतलब दुनिया में हर तीन में से एक व्यक्ति हिंदुस्तान में कोविड के दोरान जिसकी डेट हो रही थी भारत सरकार ने देश के लोगों की प्रामानिकता और विश्वस नियता को तार तार क्यों किया क्यों दुनिया की एजन्सीज वेश्विक एजन्सीज कह रही है कि जूटा डाटा देने में दुनिया में नंबर दो इस्तान पर भारत है ऐसा वेश्विक एजन्सीज क्यों कह रही है क्यों हमने हमारी कोविट डेट्स को दस गुना कम करके दिखाया है ऐसा क्यों किया गया है भारत सरकार ने चीर परीचित अंदाज में क्या दिया हम इस डेटा को नहीं स्विकार करते हैं ठीक है, CMIE का डेटा आप सुष्विकारनी करते हो, who का डेटा आप सुष्विकारनी करते हो, आपको अंतरराष्ट्री मेग्जिन डिवाइडर इनचीफ का खिताब देती है उसकी बात आप स्विकार नहीं करते हो हिंदुस्तान के एक अगबार ने एक मध्य परदेश राज्ये में बताया कि एक महिने में एक लाख से ज़्यादा कोविड के दौरान मृत्ती हुई उसको उपर आपने चापा पड़वा दिया पर एक चीज तो देश के हर व्यक्ती ने देखा और आपको स्विकार करनी पड़ेगी कि कोविड के दौरान सेकिंड वेव के दौरान मा गंगा के अंदर लाशे तैर रही थी और दौरान की बड़े बड़ी रिसर्च एजेंसी और दौरान के प्रतिष्टित अगबार हमारी कोविड मिस मैनेजमेंट के बारे में बड़े बड़े लेक लिक रहे थे एक बात तो आपको स्विकार करनी पड़ेगी कि दिल्ली में देश के बड़े शेरों में लखनाओं में ऑक्सिजन नहीं मिरने के कारण सडकों पर लोग दम तोड़ रहे थे एक बात तो आपको स्विकार करनी पड़ेगी कि ऑक्सिजन नहीं होने के कारण लोग जिस तरह से रेमिटी सीवर नहीं होने के कारण ICU bad नहीं होने के कारण परियाप्त विवस्ता नहीं होने के कारण लोग तडप तडप के COVID-1 और COVID-2 पहली और दूसरी वेव में हिंदुस्तान में मर रहे थे हमारी बहुत specific questions है कि मोदी जी आपने देश की प्रामानिक्ता और विश्वस्नियाता को एक बार पुनत दुनिया के पटल पर तार तार क्यों किया आप यूरोप में घूम रहे थे और यूरोप में ही एक दुनिया की एजेंसी कह रही है कि जुट बोलने के मामले में भारत की सरकार दूसरे लंबर पर है मोदी जी हम पूछना चाहते हैं कि COVID कमिशन जिसकी मांग हमने कई दफा करी है All Parti COVID कमिशन जिसमें सारे पार्टी के लोगों के सारे राजनितिक दलों के सदस्य जिसके मेंबर हो उसको स्तापित क्यों नहीं किया जाता ताकि देश को पता लगे वास्तम में कितने लोगों ने COVID के दोरान अपनी जान गवाई ताकि देश को पता लगे कि क्यों हमने वैक्सीन जो प्रोक्यूर्मेंट और वैक्सीन की स्टेटेजी को अपनाने में अन्य देशों से 8 से 10 महीने जादा लगवाए ताकि देश को पता लगे कि I.C.U. बैड की विवस्ता और एमेडी सीवर की विवस्ता क्यों नहीं हो पाई हम मांग करते हैं कि 4 लाख रुपे कोविड कमपनसेशन बचाने के कारण ताकि आपको 4 लाख रुपे उस व्यक्ति के सम्मान में ना उसके परिवार को देना पड़े जिसने कोविड के दौरान अपनी जान गवाई क्या ये सारा अंडर स्टेटमेंट इस कमपनसेशन को बचाने के कारण किया गया है हमारी स्पेसिफिक दो मांगे है भारत सरकार इमीजेटली जिन जिन लोगों की और जैसा की लैंसेट और डबलू एचो की स्टेडीज कह रही है 47 लाख 47 लाख people of our country had lost the life in कोविड उन सभी परिवारों को 4 लाख रुपे की कमपनसेशन राशी इमीजेटली दी जाए पॉइंट नमबर वन हमारी दूसरी मांग है कि कोविड कमिशन की ततकाल इस्तापना की जाए जिसमें सभी राजनेतिक दलों के सदस्य हो और जो एक टाइम बाउंड मैनर में एक देश के सामने रखे है कि कितने लोगों ने जान गवाई कौन कौन लोग वो दोशी थे क्यों ऐसा हुआ जब दुनिया के दूसरे देश वैक्सीन खरीद रहे थे हम ताली थाली और मोबाईल की फ्लेश लाइटे जला रहे थे ऐसा क्यों हुआ तो मैं सवाल लेने से पूरू अपनी बात इंग्लिश में ब्रीफ करता हूं और फिर आप लोगों के सवालों का उत्तर देने का प्रयास करूंगा Modi government had once again let India down on the world stage by giving wrong data of covid deaths. COVID commission is long overdue now, when will the government come out of slumber? When will the Modi government respect the deceased by paying rupees 4 lakh rupees of compensation to the person who lost the life during COVID? You will be surprised and this is the government data, this is not our data, that as per government civil registrations report, 45% of people who died in 2020 didn't get any medical attention at the time of death. This is not our data, this is CRS data. Now in this regard, the mismanagement of the COVID pandemic by the BJP government is not hidden from anyone. The apathetic attitude has been evident all along. The nation saw people gasping for oxygen during the second wave. The world saw the Modi management style when thousands of bodies were floating in Maa Ganga. India was shamed at the world stage when pictures of the body floating were circulated in the international media. In short, while the Modi government has been chest-thumping for its COVID management, the reality is far harsher than the government wants us to believe. A big expose by the WHO has exposed the death tolls in India due to COVID from 1st January 2020 to 31st December 2021. As per the government data, till date, 5,24,000 people had lost life due to COVID-19 in India. I would like to give you some inputs or highlights of the WHO report. The world saw 1.49 crore excess deaths associated with COVID-19 pandemic. One in three deaths in the world due to COVID happened in India. This is WHO report. India has 47 lakh deaths due to COVID-19 from 1st January 2020 to 31st January 2021. Amongst the nations with highest ratio of excess deaths in 2020 and 2021 as compared to official records of COVID-19 deaths, India is ranked second in the world with a ratio of 9.9x. Means whatever we had reported and whatever is the WHO estimation, there is a difference of 10 times behind Egypt, which is 11.6x, and ahead of Pakistan, which is 8x. Means, Means, Galat Jhuti Jhankariya Denehme, Amne Pakistan Ko Pichhe Chhoddiya. Almost half of the deaths that until now had been counted globally were in India. I am giving you comparison of various studies regarding COVID deaths in India. As per Lancet study, 40,70,000 people in our country had lost life in year 2020 and 2021. As per WHO data, 47 lakh people had lost life in the year 2020 and 2021. Whether it is Lancet study or WHO study regarding the excess deaths of COVID due to COVID-19, are in resonance with what a leading Hindi daily had published for one of the states. The world saw pictures of body floating in the poise Maa Ganga. There has been recurring reports of concern over Modi government's management and data. Even if we keep the numbers aside, the government's civil registration system has accepted that 45% of people who died in 2020 didn't get any medical facility. All facts are staked against the government. They can't simply refute the claims of expert panel without providing any empirical data or logic. You can't say, I don't accept. If you don't accept, give the reasons. The government must accept its mismanagement of the pandemic. And we have very specific questions for the Modi government. Number one, three questions. When the BJP claims of putting India on the world stage, is this the way we Indians want to see our country being mentioned on the world stage? जब मोदी जी बड़ी बड़ी बाते योरोप में कर रहे थे, उसी योरोप में कहा जा रहा था कि भारत की सरकार जूट बोलने में दुनिया में नंबर दो पे है. Point number two, When a leading national daily reported numbers regarding access death in Madhya Pradesh due to COVID-19, its office was raided by agencies. When will the agencies raid WHO? WHO, क्या भारत की agencies अब WHO पे भी raid करेगी? क्योंकि जो भी सत्य ड़टा देता उस पे भारत सरकार की raid हो जाती है. Point number three, Is the government under-reporting of COVID-19 data a way to escape paying a COVID-19 compensation to the families of deceased? And in this regard, we have two very specific demands. On behalf of people of our country, the government must immediately form COVID-19 commission with members from all political parties to analyze the deaths that happened due to unavailability of oxygen, broken supply chain in case of vaccines and medicines, and plan for better management of these pandemics in the days to come. And our second demand is that, that the government must immediately pay rupees four lakh to the family members of the deceased who have died due to COVID-19. If it can't provide medical care and facility, this is at least the Modi government can do to pay respects to the people. If you have the health of them who have not vaccinated, you have no oxygen to come to the time of people, you have no doctor, no doctor, no doctor. You have no medicine to come to the time of people, you have no doctor, no doctor, no doctor. का compensation देके एक respect तो दीजिए आप ये under reporting बंद कीजिए और COVID Commission का गठन करके सई स्तिती देश के सामने रखिए क्योंकि जब दुनिया की agencies हमें दुनिया का दूसरा हमारे data को दूसरा सबसे जूटा data बताती है तो देश के लोगों का सर शर्म से जूग जाता है देखिए एक एक कोशन का पॉइंट नमबर वन का सत्रा राजी आपने पूछा तो देखिए एक एक कोशन का देश में अगर हम कहते हैं सत्रा राजी है तो लगबग दोतिया ही देश की आबादी कवर हो जाती है जब भी हम कोई भी research के लिए sample collect करते हैं कोई भी research के लिए तो 100% data तो ले नी सकते हैं सेंपल साइज पर इस्टेडी को आगे बढ़ाया जाता है तो जब 70% universe को आप cover कर रहे हो अपने sample size में तो इन 17 राजीों में कौन से हैं ये WHO ने अपनी report में नहीं बताया है पर 17 राजी अगर कोई कहता है तो देश की 70% आबादी cover होती है आपके sample देखिए कोविड के दौरान किते लोगों का death registration हुआ किते लोगों का death certificate बना किते लोगों की death हुई access क्योंकि आप जब इस तरह की studies होती है तो कैसे इन्होंने अनुमान कैसे लगया उसकी आपको जानकरी देता हूँ 2018 में मानलो X लोगों की death हुई 2009 में 1.1 X की हुई 2020 में अगर वही trend को हम देखे है तो 1.21 X की होनी चीए थी तो जो deaths हुई actually में और जो deaths उस trend के अनुसार होनी चीए थी जो वो difference आया उसको COVID की deaths माना जाएगा देखिए मैं तो बोल रहा हूँ ना भारत सरकार पूरा COVID कमिशन बैठा है मैं तो बोल रहा हूँ कि सारे राज्यों से डाटा वापिस इखटा किया जाए 47 लाख लोगों ने अपनी जान गवाई है 40 लाख 70 अजार लेंसेट के अनुसार जान गवाई है COVID कमिशन के बाद सारे राज्यों से मैं ये थोड़ी कह रहा हूँ कि भाई उत्तर परदेश का ही डाटा ले क्योंकि वहाँ आमने गंगा मया में लाशे तैरती देखी जो कि जहां सबसे जादा मिस मैनेजमें है ये भी नहीं कह रहा कि गुजरात का ही डाटा ले जहां कि गुजरात के हाई कोर्ट ने कहा कि गुजरात की सरकार COVID मैनेजमेंट में एक टाइटेनिक की तरह डूब रही है ऐसा गुजरात हाई कोर्ट की टिपड़ी थी तो मैं तो ये कह नहीं रहा मैं तो कह रहा हूँ सारी जगों से सई डाटा का संकलन करके उन लोगों के उन लोगों के परिवारों को 4 लाख रुपे का कंपनसेशन दिया जाए और ये 47 लाख लोगों की डेथ क्यों हुई क्यों दुनिया में 1.5 करोड लोगों की डेथ हुई उन में से 47 लाख हमारे देश में मतलब हर तीन में से एक death हमारे देश में क्यों हुई इन चीजों का जवाब दे क्या problem थी क्यों oxygen समय पर दिल्ली में नहीं पहुँच पाई क्यों दिल्ली में हस्पतालों में लोग oxygen नहीं मिलने के कारण बचास-पचास-चालिस-चालिस लोग लगातार दम तोड रहे थे क्य यह भी बात कर रहो मैं कोई selective बात नहीं कर रहो रहो तो यह एक भी इमान के वी शुट गिए कई एक लिए रस्पक टो रहे घंड बचास-प्र प्रीश कोविड कंपने सिएश क्यों अट नहीं नहीं में सुट फ्रीश कोविड कंपने लोग इंविएटल प्रीश शुट ए we have to plan if there is some pandemic if it again after 10 years 20 years 5 years if some other pandemic comes we should have some policy we should have our preparedness for that that is what we demand I will take on this after COVID look at this तो यहां पर थे उससे सो डेड़ सो किलोमेटर दूर एक दुनिया की वर्ल्ड हेल्थ और्गनाइजेशन की एजेंसी आपको कह रही है कि आपने जो भी डाटा दिया वो दस गुना कम आख के दिया और आपकी जानकारी आपको तो पता होगा डॉक्टर हर्श वर्दन अभी कुछ समय पूर्वी मई 23 दोजार इक्तिस को वर्ल्ड हेल्थ और्गन इजेशन के एग्जेक्यूटी बोर्ड के चेर परसन चुने गए हैं तो वही एजेंसी डाटा दे रही है हम थोड़ी दे रहे हैं तो सरकार अगर इस डाटा को इस डाटा को नहीं एक्सेप्ट करती है तो यू हाव टू गीव लॉजिक आप ऐसे नहीं कह सकते हैं नहीं मै आप खुद कोई डेटा देते नहीं हो और जिसमें देते हो उसमें जूटे देते हो दुनिया की एजेंसी बोल रही है और आप छोड़ दीजे डबलु एचो को आप छोड़ दीजे लैंसेट को मैं आपको एक बहुत एक बहुत एक सिंपल स्टेडी बताता हूं आप अपन मिल जाएगा हर हिंदुस्तानी को डेटा मिल जाएगा ये देखिए कि आपके आसपास दस परिवारों में कोविड के दौरान कितने लोगों की मिरती हुई और फिर उसको बढ़ा दीजे हिंदुस्तान में 30 करोड परिवार है आपको exact डेटा मिल जाएगा किसी एजेंसी की ज़रूरत नहीं क्यों कर रही है भारत सरकार हिए क्या ये सिरफ 4 लाग रुपय कंपनसेशन बचाने की कवायद है हमारा सर शर्म से जुकता है जब दुनिया की एजेंसी हमारे डेटा पे हसती है हमें कोई खुशी थोड़ी है कि दुनिया की एजेंसी भारत सरकार को प्रेजंट करते है और वो दुनिया की एजेंसी कहती है तुम दूसरे नंबर के जुटे हो दुख होता है इसलिए हम कह रहे है कि ये हमारी विश्वस्नियता को बना के रखे हमारी विश्वस्नियता को खराब ना करे कितने लोगों की डैथ हुई वो एग्जेक्ली बता है और बताने की जरूत नहीं देश के हर व्यक्ति को पता है गंगा मिया के अंदर लाशे तैर रही थी यह मैं नहीं आपने सब ने देखा लोग दिल्ली की सडकों पर ऑक्सीजन की कमी के करण तडब तडब के मर रहे थे वो फोट में हमारे जहन में है दिल्ली के अस्पतालों में ऑक्सीजन बंद हो जाती थी और 40 लोग अचानक से मर जाते थे ये खबरे आप सभी लोगों ने प्रकाशित की ये प्रमुकता से ने जो डेटा दिया है वो ग्रॉसली अंडर मैं कहूंगा उस ग्रॉसली कम करके आखा गया है उस सई डेटा को दिया जाए कोविड कमिशन का गठन किया जाए चार लाक रुपे का जो जो सम्मान है क्योंकि हम हिंदुस्तान में हमारे लोगों को रेमिडी सीवर नहीं दे पाए ऑक्सीजन नहीं दे पाए हम उस व्यक्ति का प्रॉपर इलाज नहीं कर पाए बिहार उत्तरप्रदेश से खबरे ये आ रही थी कोविड की दूसरी वेव के दौरान कि रेमिडी सीवर छोड़ दो क्रोसीन की गोली नहीं मिल रही थी हम हमारे लोगों को क्रोसीन की ग हम आज forward looking होके ये नहीं सोचें ये नहीं जानने का प्रयास करें कि कौन क्या problem थी कौन लोग दोशी थे क्या वो लोग दोशी थे जो कोविड के दौरान लुडो खेल रहे थे और आलू प्याज की सबजी बनाने की विदी अपने twitter handle पे डाल रहे थे क्या वो लोग दोशी ह कोविड के दौरान अपने घरों से जो जैन प्रतिनिदी, मंत्री अपने घरों से भार तक नहीं निकल पा रहे थे क्या वो लोग दो दोशी है जिन्नोंने हमारी वैक्सीन, हमारे बच्चों की वैक्सीन अपनी वावाई के लिए दूसरे देशों में एक्सपोर्ट कर दी क क्या वो लोग दोशी है? जब दुनिया के सारे देश वेक्सीन्स बुक कर रहे थे? हम उस समय मुबाइल की फ्लेश लाइटे जला रहे थे? हम तालिया और ठालिया बजा रहे थे? खामिया जाईए हुआ 47 लाख लोग हमारे बीच में हमारे भाई हमारे रिष्टेदार हमारे पडोसी हमारे अंकल हमारे आंटी नहीं रहे हमने तो एक कमीटी बनाई थी एक उस पे इस कमीटी के आउटपुट का एक पीसी भी की थी गुजरात में एक स्टेडी भी करी थी किस तरह से गुजरात में गुजरात की सरकार ने ग्रॉसली अंडर स्टेटमेंट किया है कोविट की डैट्स का हम पूरे देश की ये रिस तो इसमें हम हमारे इस तरपे एक एक राज्य में कर रहे हैं और हमारा मानना है हम मानते हैं कि डबलु एचो का आकड़ा गलत नहीं है हम ये हम ये इस आकड़े को नकार नहीं रहे ह हम ऐसे हमारी पॉलिसी ये नहीं है कि जो आकड़ा हमारे फेवर में नहीं हो हम उसको एक्सेप्ट ही नहीं करें हमारी पॉलिसी वैसी नहीं है कि अगर बेरोजगारी की दर ज़्यादा है तो CMI जुटा है हम वेसे विश्वास नहीं करते हम ये समस्या को जब तक मानेंगे नहीं समस्या का समाधान नहीं करेंगे आपी के एक साथी ने अभी कड़वा सवाल पूछा मैंने एक्सेप्ट किया ना मैंने ये थोड़ी कहा कि नहीं वहां की जाच नहीं कराएंगे COVID कमिशन हर स्टेट की जाच करें और बताए कितने लोगों की डैथ हुई का हुई कौन लोग दोशी थे कौन लोग दोशी थे कि oxygen नहीं मिल पाई हमारे लोगों को हम तो मांग कर रहें तो हम तो forward आप जब तक एक problem को identify नहीं करते उस problem का समाधान आप नहीं निकाल सकते तो पहली stage problem के remedy की ये होती है कि you have to accept the problem अगर आप problem को accept ही नहीं करेंगे उसका समाधान नह निकलेगा आपके आखे बंद कर लेने से ये 47 लाग का आकड़ा जूटा नहीं हो जाएगा अगर भारत सरकार को आपती है तो इसका विदी बाई point by point answer दे कि क्यों इनकी जो process है जिनसे 47 लाग का डबलू हो का आकड़ा निकाला गया वो क्यों गलत है you can't say if you have to defeat the logic you have to give better logic आपको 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 logic कोई आप मेरको कोई logic दे रहे हो कोई एक data दे रहे हो अगर मैं इसको नहीं मानता हूँ तो मुझे इससे better logic आपको convince करना पड़ेगा मैं यह नहीं कह सकता नहीं नहीं मैं आपकी बात नहीं मानता जाओ this is not done यह acceptable नहीं है हमको स्विकार नहीं है भारत के लोगों को स्विकार नहीं है कि हमें दुनिया का दूसरा जुटा देश का आजाए नहीं स्विकार है हमें we can't accept this हमारी संस्टाएं है हमारी democracy है हमारी systems है कोई हमारे system संस्टाएं डाटा पे एक सवाल उठाता तो हिंदुस्तान के लोगों पे 10 गुना जादा है, these are important questions government should answer and logic should be defended by better logic, not by saying I don't accept this, you can't say महंगा ही जादा है प्याज नहीं खाती, these are not acceptable, you can't say petrol, diesel के दाम जादा है राज्य सरकारे कम करे, I can't do anything, you can't say oxygen नहीं पुछी पहुची राज्य सरकार जिम्मेवार है, you can't say remedy receiver नहीं पुछी राज्य सरकार जिम्मेवार है, you can't run away from your responsibility, जी, आप chronology समझे, पहले holding company ने जिगनेश मेवानी को गिरफतार कर लिया, फिर subsidiary company ने तेजिंदर बग्गा को गिरफतार कर दिया, आप इसकी chronology समझे, ये सायोग नहीं है, ये प्रयोग है, और ये प्रयोग है, ये बताने के लिए कि देश में आप अगर सवाल पुछोगे, तो आप गिरफतार कर लिए जाओगे, ये प्रयोग है ये बताने के लिए कि हम B team नहीं है, पर आप B team हो, क्योंकि आपकी और उनकी modus operandi exactly similar है, कानून का राज है, कानून की विवस्ताएं है, कल अचानक से कहीं पे भी कोई पुलिस आ जाती है, किसी को गिरफतार कर लेती है, क्या कारण है, हम किसी व्यक्ति विशेश की या बात नहीं कर रहे हैं, हम एक बड़ी बात कर रहे हैं, लोकतंत्र है, सवाल पूछने का अधिकार है, क्यों अचानक से ये पुलिस राज की स्तापना हिंदुस्तान की सरकार करना चाहती है, क्यों ऐसा हो रहा है, और ये क्रोनोलोजी, होल्डिंग और सब्चिडिरी दौनों बारी-बारी से चला रहे हैं, मेरे को इस बारे में पूरी जानकारी नहीं है, मैं जानकारी लेके दूँगा। क्या टिपनी करेंगे, कानून हम तो न्यायलो की सम्मान करते हैं, पहले भी करते थे, आज भी करते हैं, आगे भी करेंगे, हम तो सुप्रिम कोट की और करनाटक हाई कोट की रूलिंग का भी सम्मान करते हैं, जिसने कहा एक निश्चित डेसिबल से ज़्यादा ना तो समारों से आनी चाहिए ना मंदिर के लाउड स्पिकर से आनी चाहिए हम तो कानून का सम्मान करते हैं हमें हम कानून के बारे में हम क्या टिपनी करते हैं जी मी किस्थत्र होडरा बीसलेकर जो मी किस्थत्र होडरा जो में किस्थत्र होडरा जो अगरुब तो करते हैं ठीक है झाल झाल